यूपी के मौसम समचार में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं क्लीन न्यूज यूपी जानेंगे यूपी के सभी जिलु के मौसम का हाल तो बिना स्किप किये वीडियो को पूरा देखें जली जानते हैं आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश में मौसम कैसा रहने वाला है उत्तर प्रदेश के कौन कौन से लाके में किस सरेकी की सर्दी पढ़ने वाली है क्या कुछ तापान रहने वाला है और आने वाले दिनों में तापान में कितना अंतर देखा जाएगा ये स सबसे पहले हम जल्दी से जान लेते हैं उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलु का हल यानि कि उत्तर प्रदेश के कहां कौन से जिले में क्या कुछ ठना का माहौल देखा जारा है और कैसे शीत लहर पढ़नी की संभावना जताई जा रही है तो आपको बता दे कि उत्तर प् आपको बता दे कि यूपी के कुछ शहरों का तापमान उत्रा खंड के पारे से भी नीचे जा चुका है तो यूपी के मेरट में लगतार तापमान काफी जादा गिरा रहा है और मेरट में काफी जादा धंड का माहौल देखा जा रहा है आपको बता दे कि रात के समय प्रफटनों में रगतार तापमान 28 जिगरी के आसपास बना हुआ है आगरा में अधिक्तम तापमान 28 दश्मरब 6 और न्यूंतम तापमान 13 दश्मरब 4 डिगरी रिकॉर्ड किया गया इसके लावा अलीगर में मैक्सिममम तापमान जो था वो 27 दश्मरब 4 और मिनिममम ताप तापमान 11 दश्मरब 8 रिकॉर्ड किया गया वरेली में मैक्सिमम तापमान 24 दश्मरब 6 और मिनिममम तापमान 9 दश्मरब 3 रिकॉर्ड किया गया इसके लावा मुझबफ़न अगर कि अगर बात की जाए तो इहाँ पर 24 दश्मरब 9 अधिक्तम तापमान और न्यूंतम ता और नियुन्तम तापमान 9.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया तो अगर आंकडों पर नज़र डाले तो मेरट और मुझफ़ा नगर में नियुन्तम तापमान जो है वो कम बना हुआ है इसके लावा मौसम विबाग का क्याना है कि यूपी की कई शेहरों में शीत लहर होने की संभावना है जिन शेहरों में मौसम विबाग में शीत लहर और हलकी बारश होने का अनुमान जटाया है ऐसे में आगरा, कानपुल, लखनाउ, अलिगर, बारा नसी और मेरट इन शेहरों में शामल है जहाँ पर कुछी दिनों में शीत लहर का आगास हो सकता है यानि कि यहाँ पर ठण काफी तेजी से पढ़ने की संभावना जो है वो जताय जा रही है मौसम विबाग में थेजी से मौसम बदलने वाला है और कई राजयों में काफी ज्यादर ठण पढ़ेगी और यूपी भी उनियमें शामल है जहाँ पर आने वाले दिनों में तेज करकड ठंड पढ़ने के आसार जताए जा रहे हैं मौसम विवा का क्याना है कि 26 नवंबर से शीत लहर और गलन की संफाबना है कई जिलों में शीत लहर और गलन शुरू हो सकती है 26 नवंबर से और 27 नवंबर से ठंड काफी जादा बढ़ जाएगी इसके पीछे का कारण उत्तर पश क्षिमी हवाओं का होना है आपको उता दे कि उत्राखंड से आने वाली ठंडी हवाएं भी लगातार मौसम को सर्द करेंगी और इसके चलते हार कपानी वाली सर्दी का सामना करना पर सकता है मौसम विवा का कहना है कि लग्रव सहित को जगवा पर बारिश हो सकती है और और यहाँ पर कम ताफमान रिकॉर्ड किया गया अगर सुभा साथ बजे के ताफमान के गर बात की जाए तो राजवानी लग्नों में 13 डिग्री सलसियस ताफमान दर्श किया गया जो की कम था और साथी साथ मौसम विवा का कहना है कि जलवाई उपरिवर्तन और अल नेनो के प्रभाव की वज़े से पूरे भारत देश का मौसम बदले का और उत्ता भारत में काफी जादर ठंड पढ़ने वाली है और यूपी में खास तोर पर इसका असर दिखाई देने वाला है बाकी सभी जलों में मौसम पहले की तरह सामाने रहेगा हर दिन मौसम से कर दें धन्यवाद